नमस्कार दोस्तों मैं हूनी रजराया और स्वागत है आपका फार्माहर्ट्स में आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी टेबलेट के बारे में जो की पेट दर्द में या पेट की बहुत सारी समस्याओं में यूज की जाती है जो मेडिसिन लिब्रैक्स ब्रांट से बहुत ज़्यादा फेमर्स है जिसमें दो अलग-अलग मेडिकेशन होती है जो की होती है क्लोर डाइजी पाकसाइड और क्लीडिनियम ब्रोमाई टेबलेट्स आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं हम लोग देखेंगे कि ये टेबलेट होती क्या है इसके कमिनेशन में जो दोनों मेडिसिन है ये क्या है इसका काम करने का तरीका क्या है इस medicine का यूज कहां कहां पर किया जाता है, किसके बीमारी में यूज कर सकते है इसके side effect क्या होते है, लेने का सही तरीका क्या है, इसके dose कितनी होती है और लाच्ट में लोग बात कर लेंगे side effect के बारे में तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं Librax टेबलेट के बारे में दोस्तो Librax टेबलेट अगर देखा जाए तो ये दो अलग-अलग medicine का combination होती है जिसमें पहले मैंने आपको बताया कि Chlordisopoxide 5Mg होता है और Clidenium Bromide 2.5Mg के potency में पाया जाता है और इसको मिला करके ये combination बनाया जाता है जो कि बहुत अच्छी दवा होती है जोस्तो अगर बात करें डिटेल में कि Chlordisopoxide क्या है तो Chlordisopoxide एक प्रकार का Benzodisopin Class से बिलॉंग करने वाली medicine है जो कि आपके body में anxiety को reduce करती है और आपके brain को सांथ करती है ये हमारे body के अंदर में GABA जो chemicals होते है chemical messenger होते उसको increase करके हमारे brain को सांथ करती है काम करती है अगर हम बात करें Clidenium के बारे में तो Clidenium Bromide एक प्रकार की anti-spasmodic medicine होती है anti-spasmodic class से विलॉंग करती है और ये हमारे जो gut है आनि कि हमारे जो stomach और intestine है उसकी muscles को relax करती है उसको relax करके जो cramp की सिकायत होती है atom की सिकायत होती है मरोड होती है उसको ठीक करने का काम करती है तो जब ये दोनों medicine साथ में दे जाती है तो बहुत अच्छा work करती है अब अगर हम बात करें इसके Librex के अलावा और कौन से brands market में available है तो बहुत सारे brand आते हैं जैसे जिस्पा के नाम से आती है Logirex के नाम से आती है रिप्स के नाम से आती है बट रिप्स में क्या होता है कि Diclofenac भी मिला दिया जाता है ऐसे दर्द में भी यह रहात देती है यूलिक के नाम से आती है, लिपोपिल के नाम से है, लिप नाम के नाम से आती है और सेरेकॉन के नाम से आती है दोखो इसके अलावा भी बहुत सारे brands market में available हैं आपके area में अलग-अलग brand हो सकते हैं आपको जो भी brand अच्छे लगते हैं, आप वो brand यूज कर सकते हैं अब जो भी आपको आसानी से मिल जाते हैं, आप वो यूज कर सकते हैं या फिर डाक्टर ने आपको जो प्रेस्क्राइब किया है कोसिस करें कि जनरीक अगर मिल पाई, तो जनरीक ही ले दिखा गया है कि Librax का यूज केवल single medicine का यूज नहीं किया जाता है इसको दूसरी medicine के साथ में दिया जाता है और gut disorders यानि कि आपके stomach और intestine के disorders में इसका यूज करते हैं जैसे कि gastritis में इसका यूज करते हैं यानि कि आपके पेट में inflammation है उसमें यूज करते हैं dyspepsia में यूज करते हैं यानि कि अपच में इसका उपियोग करते हैं pet में gas है तो उसमें यूज करते हैं जिसका यूज करते हैं ulcer में इसका यूज करता है ulcer में क्या होता है कि आपके पेट में आपके stomach में घाव बन जाते हैं जिसको पेप्टिक अलसर कहते हैं आपके गट के किसी भी पार्ट में अलसर हो गए हैं तो वहां पर लिव्रैक्स का यूज किया जाता है इंटेस्टाइनल इंटेस्टाइनल इंफेक्षन में भी इसका यूज़ किया जाता है और इरिटेबल बाउल्स सिंड्रोम क्या होते हैं तो आपके गट के अंदर में कोई भी inflammation हो गया है जिसकी वज़े से आपको आपके गट में कोई प्रावब्लम आ रही है यानी कि आपके esian में कोई problem आ रही है तो इसको लोग होलते हैं intestinal sorry irritable bowel syndrome कोच लख्षण होते हैं जैसे abdominal pain हो सकता है symptoms हैं, वो ये होते हैं, इसके अलावा भी कुछ होते हैं, पेट में आपको problem जब होती है, next हम बात करें, librax, debulets जब आप लेने जा रहे हैं, तो सबसे जरूरी जीज कि कौन-कौन सी बातों को आपको ध्यान रखना है, तो सबसे पहली चीज तो आपको alcohol के साथ में इसको कभ sensitivity यानि अलर्जी है, और आपको लीबर से संबंदित कोई problem है, यानि कि जौन डेस या कोई दूसरी problem है, तो आप इसको यूज ना करें, और अपने डाक्टर से जरूर बताएं कि आपको ऐसे कोई problem है, और अपने डाक्टर के prescription को जरूर फालो करें, जैसा भी वो कहते हैं, आप उसी तरह से ही medicine को लें, अपने मन से medicine के में कोई hair fare ना करें, और कभी भी medicine एक दूसरे के साथ share ना करें, क्योंकि medicines का हर व्यक्ति पे अलग अलग प्रभाव परता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, नेक्स्ट अगर हम बात करें Librax tablet के side effect की, अगर आप लंबे शम happiness देता है, तो आपको sleepiness महसूस होगा, है ना, आपको नींद आएगी अगर एकस का side effect होता है, nausea आसकती है, नेकि मिचली आसकती है, constipation की सिकायत बन जाती है कभी-कभी, जब आप लंबे शमें तक यूज करते हैं, memory impairment हो जाता है, जैसे आपको सोचने समझने के छमता तुरंट से नहीं आएंगे, ठीक है, क्योंकि तुरंट से जवाते हैं, वो adverse, actually adverse effect, तो मैं बात करूँगा किसी वीडियो में कि, what is the difference between the side effect and adverse effect, तो अभी रहने देते हैं, यही बता देंगे, तो problem हो जाएगे, and dryness in mouth हो सकता है, and difficulties in urination हो सकता है, urination मनें कि आपको पेशाब क impairment हो सकता है, and depression की सिकायत भी आती है, कभी-कभी, जब आप इसको लंबेश हमें तक यूज करते हैं, तो यह थो side effect, अब हम लोग last में बात कर लेते हैं, dose के बारे में, कि इसकी dose क्या होती है, medicine को सही से कैसे लेते हैं, बड़ी confusion होती है, इस medicine के उपर की कैसे लेते हैं, तो पहली चीज़ तो डाक्टर की prescription को follow करो, जैसे डाक्टर ने बोला है, वैसे आपको खाना है, अगर और यह दूसरी medicine के साथ में दी जाती है, बहुत commonly इसका देखा गया है, कि यह बहुत कम अकेली medicine दी जाती है, जैदे तर दूसरी medicine के साथ में supportive medicine के दी रूप में दी जाती severe condition में, तो severity के अनुसरी डिपेंड करता है, यह आपको medicine कैसे दी जाएगी, पर अगर हम बात करें 5MG plus 2.5MG, तो जो elder person है, बुजुर्ग लोग है, उसमें यही medicine दी जाती है, और इसको लेने का सही तरीगा क्या है, तो इसको खाने के पहले भी दिया जाता है, खाने के बा जाता है, पर कई बार prescription में, हमने भी देखा है, कि यह खाने के बाद दी जाती है, तो उससे कोई problem नहीं है, तो आप उसमें ज़रा सा भी confused मत होना, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा confusion वाली चीज़ होती है, लोग बहुत ज़्यादा पूछते हैं, कि यह दावा खाना खाने क पहले खानी है, या खाना खानी के बाद खानी है, आप इसको खाना खाने के 30 मिनट के बाद ले सकते हैं, कोई problem नहीं है, या खाना खाने के 30 मिनट पहले भी ले सकते हैं, तो ज़्याद आच्छा काम करेगी, बाकि severity के अनुसार यह medicine मने चासा आपको बताया, इसकी dose भी व को में सब पानी से खानी होती है, तो यह था आज का वीडियो जिसमें हमने बात करी, लिब्रैक्स के बारे में, वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगा, तो चले लिगो सबस्क्राइब कर दीजेगा, कर दिया तो बहुत बहुत धन्नवाद इस तरह क के लिए बहुत बहुत धन्नवाद